रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें समाजवादी पार्टी अपनी ताकत बढ़ाना चाहते है मुम्रा में क्योंकि मुम्रा में जो लोग है न उनको बहुत अहंकार हो गया है और यह जो हैं इतना फ्रस्टाचार इतनी बेमानी मुझे लगता है कि मुम्रा का डेवलप्मेंट बिल्कुल नहीं कर सकते हैं जो हैं कहीं ने कहीं सरकारी पैसे का मिस्यूज हो रहा है समाजवादी पार्डी का यह एलाका है कि समझाज़ादी बानने वाले लोग हैं तो हम कोशिश कर रहें कि समझाज़ादी पार्डी की दागत यहां बने और आने वाले दिनों में समझाज़ादी पार्डी के ज्याद कि परो कुछाएं ना झाल नेने मुझे किसी ने बताया नहीं लेकर मैं जरूँज को मजब लूँगा और मैं तरुकों या, कि सरकारों की जिम्मेदारी बिजनस करना नहीं मैं समझता हूँ कि यह बहुत बड़ी नाइंसाफी है उसके खिलाब लोगों को जवाँ नाची है और टोरंट जो है जबदस पैसे उसूल रहा है और सरकार को यह पैसे अच्छी मिल रही है तो सरकार बाद सुनने को तयार नहीं अभी तो भीवंडी हो गया मुम्रा गया सुब बार इसके खिलाफ इंटेशन कर चुके हैं लेकिन टोरंट जो है ना टोरंट से सारे जितने बड़े पॉलिट कर लोग है इन सब के जो हैं उनके रिष्टे हैं और अगर आप देखेंगे उनके बैलेंस शीट में तो बड़ी-बड़ी पार्टियों को लाकों और करो सब्सक्राइब राजनेतिक रूप से मेरा सवाल रहेगा आपसे आप अक्सर मुम्रा कौसा दौरा करते हैं आते हैं और आपका यह कहना रहत है कि हम ताकत बढ़ाना चाहते हैं लेकिन यहां पर अस्तानिक तोर पर जो है संदर्टन कुस तरह का कहीं से भी प्रयासरत दिख दिखाई नहीं देती हैं एक वक्त था मुम्रा कौसा में समाजवादी का बोल वाला था पांच-पांच-पांच-चे-चे नगर से वक्ते वो दोर जो है स्वर्नीम दोर कहा जाएगा समाजवादी का वो लोटाने के लिए किसी भी तरह के कोई प्रयास दिखते नहीं है मेल करते हैं और जो लोग भी आते हैं अपने पास मुम्रा एक ऐसी जगह जहां पर पुरानी इमारते हैं बहुत सारी बिल्दिंगें बनीए बिना परमीशन के गरीब लोग हैं किसी ने किसी तरह से परवार बढ़ता है तो अपना घर बना लेते हैं तो यहां बहुत जाही है नणा अपनी क्यों नभा करते हैं आ कंभेसा की बात कर रहां के जो है सत्ताधाईयों की तरफ आप इसारा भी कर रहें नें विवंडी अब के विड़ाग रैक क्यारिक शिय के कारेक शेट्र में धू मचा कि इ Mimi वहाँ पर उसके मुकाबले में आपकी पालिटिक मुमरा कौसा में उत्री चत्रिय नहीं है जवाबी तोर पर जो है आप राजनितिक बाते तो कर रहे हैं लेकिन जवाबी कारवाई आपकी दीख नहीं रही है मैं किसी से हफ्ता नहीं में हैं दो आज आज जो है यह निकलेगा और हम लोग अपने काराओं को बनाएंगे एक बीच में वक्तव भी आया था आपका एक बयान आया था आप जानते हैं मेरी राजनीती ही जुल्म के खिलाफ खास तो से माइनाटिस के साथ 92-93 में जो हुआ था आज महारास्टा में जहां कुछ होता है आप इस बात को मानेंगे कि मैं हद्यका ख़ड़ा रहता हूं लेकिन अगर कोई आज ये कहे कि अपनों को ओड़ दो दूसरों को ओड़ दोगे तो कुफरियत है अपना लीड़ बनाना है आपको किसी गहर मजब की लोगों की जह जह कार करोगे तो अल्ला की तरफ से आपको अज़ाब दिया जागा है इस तरह कि जुम्ले अगर कोई इस्तेमाल करे तो उसके बदले में मैं यही कहूँगा कि भारत वर्ष एक सबुदर मुल्क है एक मुल्क था जिसका बटवारा हो गया एक पाकिस्तान बन गया जो मुस्लिम मुल्क बन गया हम प्योर मुस्लिम सियासत पाकिस्तान में कर सकते हैं जो लोग पाकिस्तान में भारत वर्ष में हमें यहां हिंदू-मुस्लिम की एक्ता चाहिए और आप बताईए कि 1947 से आप मज़र देख लिए क्या मज़र इसमें कुछ लोग जो है ना अपनी पार्टी को बढ़ाने के लिए और बीजेपी को ज्यादा ओट मिल जाए ऐसे इस्यूज उठा करके ना ओट बाटना चाहता हूं यह समय पार्टी बनाने का नहीं है यह समय ऐसा है कि जो लोग दिल्ली और यूपी की गद्डी पर बैठे हुए हैं वो इस देश के कंस्ट्यूशन को बरबाद कर देख करके गांधी जी के कातिल को हीरो बना करके इस देश की पूरी एकोनामी बरबाद करके जो पूर्खों ने बनाया था सब बेच करके इस इस देश में राज करना चाहते हैं इनके खिलाफ हम सब को इकठा होकर उनको हराना चाहिए साजा लीडर्शिप फिर भी रहती है क्या मुस्लिम समाच भो साजा लीडर्शिप का अपना हग कायम नहीं रखना चाहिए मैं नहीं लीडर हो गया मैं मैं पार्लेमेंट में कानूर बनाता था और उसके बाद मैं आसंबली में तिसरे टम में हूँ आजम खांस आप लीडर नहीं है क्या जिए हैना बहुत सा रहे हैं और कोलोराइशन की राजनीती के दौर के बाद से मुस्लिम नेत्रुत्व का परसेंटेज कम होता जा रहा है और उस पर पूरी कौम में पूरे समाज में कहीं पर भी फिक्र नहीं है अगरशनीती किसी पार्टी की दौरा की जा रही है यह बाड़ ठीक है लेकिन मुस्लिम समाज को एका करके उसके नेत्रुत्व का मदाना हर फील्ड tai जो मुस्लिम समाज के लिए पूरी तरह से कामकरती नगिन नजर नहीं आ रही समाजवादी पर पूरे देश में सबसे ज़्यादा पर्टी के यूपी में चुन के आते थे मिनिष्टर कैबिनेट मिनिष्टर बना जाते हैं और आज आप देख लिए अगर आप कहेंगे कि हिस्धारी तो मुलायन सिंह यादो और अखलेस यादो के बाद जिसका नंबर आता है वो मुसल्मान इसका नब आधाम खान है कहीं भी आप से देख लिए जा तो हिस्धारी है ना दिया जा रहा है और जितना काम इन लोगों ने किया है और आप से मैं डिबेट करते हूं कि जितना काम यूपी में अखलेस यादो जीन निकिया है सबके लिए क्या है उसके सासाथ मुसल्मानों के लिए भी क्या है तो अगर आज वहां पर ये बात की जाए कि समाजवादी पार्टी हिस्सेदारी नहीं दे रही है तो बिल्कुल गलत इल्दाम होगा यह आप समझते है अगर मुसलिम बहुत राका है यहां पर हमिले मुसलिम होना चाहिए तो सर मुकिने क्या खेंग आप देखे ऐसा है ना कि मैं समझता हुआ हिंदू मुसलिम कोई बात नहीं है हमारा तो हमेशा यह कहना रहा है कि इस देश में सेक्लुरिजम उस वक्त होगा जब कि जहां 100% हिंदू हो वह एक अच्छा मुसलमान चुनके आजाए और जहां 100% मुसलमान हो अच्छा हिंदू अच्छा हुआ है अगर आप को निकला निकला है अगर आप देखेंगे उसमें ना तो आपको हासूर निकलाएगा और इस ड्रामे में आखिर में जो ड्रामे करने वाले लोग है वो सब गहर मुसलिम है कोई मुसलिम नहीं है बात में वो कहते हैं अगर इंसाफ कहीं मिला है उर्दू को तो समाजवादी पार्टी ने दिया है जो समाजवादी पार्टी के मेंबर भी नहीं है तो मैं ज़रूर अपनी लोगों से खोंगा कि ये भूल चुक मत कीजिए थोड़ा उर्दू को भी डाली हो से असी माई आपकी आफिस में खासकर मिली तरीक के जानिक से स्कॉलर्शिप कम इसले कई साल से यहां पर शुरू किया गया बहुत बच्चों को फाइदा भी हुआ और काफी महनेत रही आपकी पुरी टीम की इस पार किया वासर पिछले साल के स्कॉलर्शिप में इंकम साटिप तो इसके लिए मैनोर्टी कमिशन में जाओंगा मैं चीप इस चीज को हल कराने की पूरी कोशिए हो रहाँगा मुझे बहुत खुशी है कि हमारे मुम्रा की विंग ने जो एतनी मेहनत किया इसके वाइसे मुम्रा भी नहीं नहीं पर में नहीं की वाइसरीम नहीं होने तो माशारला बहुत लोगों की मिला और इस पर हम लोगो को बहुत मेने से काम करना चाहिए हमार यह मखसद है कमीनटी में लोग फड़ी लिखे वह हो जो बच्चों जिन बच्चों का जो रेजर्वेशन नहीं है आज बच्चों को उससे फाइदा मुंबई, भिवंडे, ठाने, क्या तैयारी रहेगी समाज बादू? यह है की करपशन खतम होना चाहिए, करपशन खतम हो जाए तो आदी बिमारी खतम हो जाएगी, इसकोलों में जिस तासे प्रवड़ स्कोलों में डिजिटल बोर्ड है, डिजिटल प्राई होती है, कंप्यूटराइज सिस्टम है, वो कार्परोशनल में हमको लाना है, अब की ताकत से मैयर बनता है तो हम उसका मैनेफेस्टो बना रहे ropes मैनेफेस्टो के मताबिक सबसे ज़रूर है कि हेल्थ सेंटर जिस तरह से बदिल्D में बनाया गया है महला क्लिनिक उससला क्लिनिक बनना चीए education में इसकूलों को मॉडरणाइज करना चीए आज क्या हो रहा है कि जो कारप्रोशन की स्कूल हैं वहाँ पर बच्चे बहुत कम पढ़ने जाते हैं और चोटे-चोटे स्कूल में जहां आठ च्छे अज़ा तनकाई मिलती हैं उन बच्चों का रिजल ज़ादा अच्छा आता है आप आए मानकुछ शिवाजिनेगर में आ स्कूल में जगाई नहीं मिलने बच्चों के पढ़ने के लिए इतनी बड़ी बिलनिक बनने के बाद एन कारप्रोशने स्कूल में भीड़ बढ़ती जा रहे हैं एक स्कूल है अभी बनाना है उसको लेकिन अभी सब्सक्राइब का फंड निया रहा है उसमें तिरपन करोड अभी बनाएंगे इसी तरह से मुबरा के लिए भी हमारी थोड़ा से साज़दारी हो जा तो मिनिस्टर नवाब मली इन्होंने बहुत सारे इलजामात एंसी भी पर लगाये है पूरे मामले को लेकर क्या परिए नियुकुर ऐसा है कि जो जिस तरह से लोगों को पखला जा रहा है इतना जादा आज जो है नश्यका काम बढ़ रहा है और उनको पकड़ ना पकड़ करके एक इसलेबरेटी को पखला करके जिस तरह से लोग पब्लिसी लेना चाते हैं वह बिल्कु गलत है और मैंनो वाल मलीक की बात को आप देशेड करता हूँ कि उन्होंने जिस त लोगों किरिफार क्या जिसके वएसे बहुत ज़्यादा पॉबिसिटी मिले यह हो रहा है यह इस पर डोक लगना चाहिए लिए यह यह निए इंसीपी सुप्रीमों शरत पवार जी ने बीच में जो कहा कि केंद्र सरकार जो है वह अपनी एजनसी का राज्य के खिलाब दुर क्यों कर दिसके जब सकाना